सो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी जानते हैं, इंटर में नामांकन की प्रक्रिया चालू हो चुकी है। तो आपको नामांकन करने के लिए यहाँ पर एक लिंक मिलेगा, आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आप इस वाले पेज पर चले आएंगे। यहाँ पर आपको सबसे पहले जो कंसेंट है वो दे देना है, उसके बाद आवेदन करने हेतु यहाँ पर क्लिक करना है। अब आपके सामने कॉमन एप्लीकेशन फॉर्म कुछ ऐसा ओपन हो जाएगा। यहाँ पर बिहार विद्यालय बोर्ड का नाम दिया गया है, B.S.E.B Bihar. यहाँ पर आपने किस साल परीक्षा उत्तीर्ण की है वो ईयर्स आपको यहाँ पर चूज़ कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर एनुअल वार्षिक परीक्षा है और कंपार्टमेंटल पूरक परीक्षा है, ठीक है, तो एनुअल पर ही रहने देंगे। उसके बाद यहाँ पर अपना जन्मतिथि चूज़ कर लेंगे, अपना स्कूल का जो रोल कोड होता है वो यहाँ पर फिल करेंगे और यहाँ पर रोल नंबर फिल करेंगे। यदि आप बिहार बोर्ड से पास किए हैं तो जैसे ही आप अपना रोल कोड और रोल नंबर फिल करिएगा, आपका आवेदक का नाम, आवेदक के पिता का नाम, आवेदक की माता का नाम यहाँ पर अपडेट हो जाएगा। देन उसके बाद यहाँ पर आपको अपना फ़ोटो चूज़ करना है, ठीक है, फ़ोटो यहाँ पर चूज़ कर लेंगे जो कि जेपीजी फाइल में होना चाहिए। देन उसके बाद जो आपका मार्कशीट में कुल अधिकतम अंक है वो यहाँ पर आप दर्शा देंगे, यानी टोटल मैक्सिमम मार्क्स। उसके बाद जो आपने प्राप्त किया है कुल पूर्ण अंक वो यहाँ पर दर्शा देंगे। अपने विद्यालय का नाम देंगे जिस स्कूल से आपने दसवीं परीक्षा उत्तीर्ण की है। विद्यालय का यहाँ पर पूरा पता देंगे, जिस ज़िले में आपका विद्यालय है वो ज़िला यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। आपने किस साल उस विद्यालय में नामांकन लिया था वो ईयर्स यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपने विद्यालय किस वर्ष छोड़ा था उस विद्यालय को वो ईयर्स यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लेंगे। अब यहाँ पर आपको देन अगला जो प्रोसेस है वो ऐसा शो होगा। यहाँ पर आपको अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर अपना मातृभाषा हिंदी रखेंगे। नागरिकता यहाँ पर आपका इंडियन हो जाएगा। धर्म भरना अनिवार्य नहीं, यदि आप चाहें तो भर सकते हैं। और अदर यदि आपका ब्लड ग्रुप आपको मालूम है तो वो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर पत्राचार का पता है, यानी आप, आपका अपना पता खुद का देना है। यहाँ पर राज्य अपना सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट और यहाँ पर प्रखंड। उसके बाद अपना पूरा एड्रेस यहाँ पर फिल कर देंगे, विलेज, पोस्ट, पीएस। फिर यहाँ पर आप पिन कोड दर्ज करेंगे। यहाँ पर एक मोबाइल नंबर और एक ईमेल आईडी, ईमेल आईडी चालू कंडीशन में होना चाहिए, मोबाइल नंबर भी आपके पास चालू कंडीशन में होना चाहिए। ओटीपी बाद में यहाँ पर आपको भेजा जाएगा। यहाँ पर आप अपना जो आ, कास्ट है वो सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। जब जनरल कैटेगरी से आते हैं या अनुसूचित जाति से, अनुसूचित जनजाति से, पिछड़ा वर्ग से, अत्यंत पिछड़ा वर्ग से। उसके बाद यहाँ पर यदि आप दिव्यांग हैं तो यस पर, नहीं है तो नो पे। और यदि आप जनरल कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं, ईडब्ल्यूएस आपका है तो यहाँ पर यस पर क्लिक करेंगे। यदि आपके पास ईडब्ल्यूएस नहीं है तो नो पे ही इसको छोड़ देंगे। अब आपका आगे का प्रोसेस जो यहाँ पर आता है वो यहाँ पर कॉलेज चयन करने का आता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको 10 कॉलेज चयन करना है, आप अधिकतम 20 कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप सबसे पहले जिसमें कॉलेज में अपना दाखिला लेना चाहते हैं उसका चुनाव करेंगे, ठीक है। डिस्ट्रिक्ट का नाम चुनाव करेंगे, उसके बाद कॉलेज का नाम चुनाव करेंगे। जिस संकाय में लेना चाहते हैं आप वो संकाय यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे, जैसे आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस, ठीक है। उसके बाद आ, आ, यहाँ पर आपको जब 10 आ, इस तरीके से आ जाएगा, या आ, या 5 भी ले सकते हैं आप, 10 भी ले सकते हैं, ठीक है, और 20 भी अधिकतम आप चूज़ कर सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो अपने हिसाब से, नंबर के हिसाब से, कटअप के हिसाब से देख लीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा भर दीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। उसके बाद जब आपका यहाँ पर हो जाता है, अब आपको लगता है कि आपने चयन कर लिया है यहाँ पर कॉलेज का, तो आप यहाँ पर नो पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद कंसेंट को देंगे और आवेदन शुल्क रुपये जमा करने के लिए यहाँ पर आपको क्लिक करना है। एक रुपये का है लेकिन साढ़े तीन सौ रुपये यहाँ पर आपका कटेगा। पाँचवा चरण में आपका आ जाता है यहाँ पर जो आप अपना जो पहला विकल्प है जिस कॉलेज में आप दाखिला लेना चाहते हैं वो, और यहाँ पर कॉलेज का नाम और यहाँ पर संकाय, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर अब आपको तीन सौ रुपया का यहाँ पर शुल्क दिया गया है। हालांकि यहाँ पर साढ़े तीन सौ की बात कही गई है लेकिन तीन सौ रुपया भी आपको दिख रहा है, ठीक है। और इस पर क्लिक करेंगे, अपना पेमेंट अब आपको आ, जो है कटवाना है, ठीक है। छठा चरण में आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका इस तरीके से पूरा जो डिटेल्स है वो सामने निकल कर आ जाएगा। सब कुछ आपको यहाँ पर देख लेना है, आपने जो कुछ भी यहाँ फॉर्म में फिल किया है वो सही है। अगर आपको लगता है मैंने जिस तरीके से आपको बताया था दस कॉलेज कम से कम आप चूज़ कर लेंगे, ठीक है। अगर आपको लगता है सब कुछ सही है तो आप यहाँ कंफर्म वाले बटन पे क्लिक करेंगे। देन उसके बाद जो सातवां चरण होगा, आपके मोबाइल पे एक वन टाइम ओटीपी सेंड किया जाएगा। उस ओटीपी को यहाँ पर फिल करके सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर हो सकता है आपको जो ओटीपी है वो पाँच मिनट तक के लिए मान्य हो, तो बहुत यहाँ पर देख ले अपने हिसाब से। और उसके बाद जो आपका जो ओटीपी है वो यहाँ पर फिल कर देंगे। फिर आपको एक कॉन्ग्रेचुलेसन करके मैसेज आएगा यहाँ पर। अब आपको यहाँ पर भुगतान चुनना है, ठीक है। तो भुगतान आपको कर लेना है। यहाँ पर प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक करेंगे, भुगतान का जो यहाँ पर क्लिक करके विकल्प क्लिक करके, और उसके बाद यहाँ पर आपका जो पेमेंट है वो कर देना है, चाहे आप क्यूआर के माध्यम से करें या आप नेट बैंकिंग के माध्यम से करें। ये आपका payment has been receive successfully का मैसेज आएगा यहाँ पर, इसको आपको प्रिंट करके रख लेना है, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं जो आरक्षण कोटा है वो यहाँ पर बताया गया है। तो बस इतना ही प्रक्रिया है आपको इसमें रजिस्ट्रेशन करने का, ठीक है। और रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको फिर वहाँ लॉगिन करके मैं बता रहा हूँ किस तरीके से आपको फिर लॉगिन करना है। लॉगिन करके आपको वहाँ पर फिर आपको इंटीमेशन जो लेटर है वो आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। इंटीमेशन लेटर उसमें ही आपका आ, पता चलता है कि आपका जो कॉलेज है उसमें कौन सा कॉलेज में आपका चुनाव हुआ है। तो ये वाला आपका साइट है, ठीक, देख सकते हैं आप। और यहाँ पर आ, दिया गया है विद्यार्थी के लिए आवश्यक सूचना, और यहाँ पर आ, आपका जो click here to apply for admission in, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, ये लिंक आपका चालू हो चुका है, ठीक है। जो प्रोसेस हमने बताया उसी प्रोसेस से आपको यहाँ पर पूरा फिल करना है, ठीक है, बिल्कुल वही प्रोसेस है। और यहाँ पर उसके बाद आपको स्टूडेंट लॉगिन पर क्लिक करना है और स्टूडेंट लॉगिन पर क्लिक करके आपने जो लॉगिन आईडी और आपका जो पासवर्ड रहेगा उसको यहाँ पर आप डालेंगे, यानी अपना मोबाइल नंबर और पासवर्ड, ये आपके मोबाइल और ईमेल में प्राप्त हो जाएगा। और ये वाला जो कैप्चा है यहाँ पर फिल करके लॉगिन कर लेंगे। पासवर्ड भूल गए हैं तो जो आपको मोबाइल नंबर रहेगा, रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर जो आपने फॉर्म भरते समय दिया था, और यहाँ पर फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक करके आप पासवर्ड प्राप्त करके यहाँ पर कैप्चा फिल करके लॉगिन कर लेंगे। यहीं पर आपका इंटीमेशन लेटर आ जाएगा जिसमें आपको मालूम चल जाएगा कि आपका जो कॉलेज है आपने चुना था वो आपका चुना गया या फिर नहीं, ठीक है। तो अगर पहला मेरिट लिस्ट में आपका नहीं आता है, सेकेंड में आता है, तीसरा में भी नहीं आता है, तो फिर आपका पास एक और यहाँ पर सुविधा बच जाता है जो स्पॉट एडमिशन का रहता है, ठीक है। तो ये है प्रोसेस, और जैसे ही हमारे पास डेटा आएगा मैं प्रूफ, लाइव प्रूफ बता दूंगा। हालांकि सेम प्रोसेस है, कोई दिक्कत नहीं आएगा। जहाँ भी दिक्कत आता है आप हमें कमेंट कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया।